जय माता दी, जय अंगिस्तान। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त sandeep maurya। आप देख रहे हैं संदीप बॉलीवुड। यहां पे आपको सच्चे म्यूजिक के रिव्यू मिलते हैं, कोई सुपर माइंड ब्लोइंग फैंटास्टिक जैसी फर्जी बातें नहीं। तो फिर देरी किस बात की, शुरू करते हैं एक नए गाने का रिव्यू। इस गाने को आप थंबनेल से ही जान चुके होंगे, sayli kamble का terre dar pe aaye। और हम लोग जानेंगे कि क्या इस गाने में वो खूबी है जो लोगों के दिलो दिमाग पे छा जाएगा। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। उससे पहले मेरा एक डिस्क्लेमर है कि प्लीज़ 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 मेरे रिव्यू को आप लोग दिल पे ना लें, क्योंकि मैं एज अ म्यूज़िक एक्सपर्ट अपनी राय देता हूँ। मेरा कोई मकसद नहीं है किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुँचाना, किसी को अच्छा बोलना, किसी को बुरा बोलना। मैं सिर्फ सच्ची बातें बताता हूँ, बाकी आप लोग खुद देखिए, खुद सुनिए, खुद जज कीजिए। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं इस गाने के बारे में बता दूं। इस गाने का नाम है terre dar pe aaye और ये गाना आया है एल्बम dheere dheere raffta raffta पे। उसका चौथा गाना है। इसकी सिंगर है हमारी sayli kamble और इसके म्यूजिक डायरेक्टर anand milind जी हैं और लिरिक्स राइटर sameer anjaan सर हैं। माने कि लेजेंड लोग फिर से इकट्ठा हो गए हैं, तो जादू तो होना ही है मुझे लग रहा है इस गाने में। और ये गाना है himesh reshammiya music and melodies channel पे। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे इस गाने की म्यूज़िक की। देखिए ये गाना शुरू होता है, आप सुनाई देंगे इतना मधुर संगीत, संतूर का पीस बहुत ही खूबसूरत, उसके साथ साथ जो वायलिन को मिलाया गया है ना, दिल खुश कर दिया है। पियानो बहुत ही अच्छा लग रहा है, फ्लूट का अच्छे से यूज़ किया गया है, गिटार वाले भैया ने भी बहुत ही मधुर गिटार बजाया है। ओवरऑल ये सब चीज़ें मिल के एक गज़ब की मेलोडी निकाल रहे हैं। माने कि आप सुनेंगे आप डूब जाएंगे, लगेगा कि ये नाइन्टीज़ का जादू फिर से आ गया है। और इस बार नाइन्टीज़ के साथ साथ अगर हम देखेंगे तो आजकल के म्यूज़िक को भी अच्छे से मिलाया गया है, कंबाइन किया गया है। काफ़ी मधुर संगीत है और बहुत ही कम ऐसे गाने सुनने को मिलते हैं। और dheere dheere raffta raffta एल्बम मेरा पर्सनल फेवरेट एल्बम बन गया है, क्योंकि तीनों गाने इसके जस्ट ऑसम थे और ये चौथे गाने ने तो आग ही लगा दी। और sayli kamble की मैं बात करूंगा सिंगिंग में, माने कितना गज़ब का गाया है यार। आप उनका फील देखिए, उनका स्टाइल देखिए और जिस तरीके वो एक एक लाइन फील करके गा रही हैं, लग रहा है ये गाना sayli kamble के लिए ही बना है। और उनकी वॉइस बहुत ही अच्छी लग रही है और माने कि मैं क्या बोलूँ, जस्ट स्पीचलेस। बस मुझे एक चीज़ ख़राब लगी उनकी आवाज़ के साथ जो किया गया है, क्योंकि मैं फेयर चीज़ बताता हूँ, हो सकता है आप लोगों को अच्छा लग रहा हो, वो आपका पर्सनल समझना है। मुझे लगता है कि अगर sayli kamble में डीटी का यूज़ ज़्यादा ना करते, डीटी मतलब डुअल ट्रैक का यूज़ किया गया है, अगर ये थोड़ा कम करते या ज़्यादा ना करते तो ये गाना और खिल के आता। कहीं ना कहीं sayli kamble की रियल वाइज हल्की फुल्की दबी लग रही, लेकिन उसके बावजूद sayli kamble ने कमाल कर दिया, जस्ट ऑसम। और यार बहुत ही अच्छा शैली आपने गाया, मुझे लगता है आप भी बहुत जल्द बॉलीवुड में आएंगी। और बाकी लिरिक्स राइटिंग sameer anjaan सर की है, मतलब क्या लिखा है यार, माने कि क्या बताऊं, वो तो कलम के जादूगर हैं। इसके दोनों अंतरे बहुत ही खूबसूरत हैं और anand milind सर ने तो जादू ही कर दिया इस गाने में। देखिए himesh melodies को चीज़ समझनी पड़ेगी, ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि देखिए इतने कम सब्सक्राइबर हैं इस चैनल के, उसके बावजूद ये चैनल में लोग क्यों व्यू कर रहे हैं, क्योंकि यार ये पब्लिक है, ये सब जानती, जो चीज़ अच्छी है वो अच्छी है, जो चीज़ ख़राब है वो ख़राब है। आपको क्वालिटी पे वर्क करना है, ना कि क्वान्टिटी पे वर्क करना है। himesh melodies कहीं ना कहीं भटक गए हैं, वो क्वांटिटी पे जा रहे हैं, कुछ भी कूड़ा सूड़ा बनाए दे रहे हैं बस। लेकिन मुझे डर लग रहा है कि जिस तरीके से चैनल की शुरुआत हुई है, चार गाने सुपर माइंड ब्लोइंग हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है सर कि प्लीज़ आप लोग यहाँ पे वो गंदगी मत कीजिएगा कि एक ही धुन पे उठा उठा के आप पचास गाने बना दें। भला ही कम गाने लाइए, लेकिन इस टाइप के गाने लाइए। ये चारों गाने लोगों की जुबां पे चढ़ने वाले हैं। और साथ साथ यार जो शैली ने terre dar pe aaye ये जो हरकतें ली हैं ना यार, माने कि दिल से मैं तो एकदम मस्त हो गया गाना सुन के। और आप भी गाना ज़रूर सुनिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को भी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने गणपति गजानन सॉन्ग का भी रिव्यू कर दिया, ऊपर आई बटन में उस रिव्यू को भी जाके आप लोग ज़रूर देखें। और हिमेश जी के जितने भी चैनल हैं सब सब्सक्राइब कीजिए और हिमेश जी से प्रे करें कि भैया प्लीज़ हिमेश सर आप भला ही जजिंग छोड़ दो, लेकिन यार himesh melodies पे अच्छे काम करो। जैसे कि ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है himesh music and melodies, one of the my favourite channel है इस समय का। जय माता दी, जय हिंद, लव you all.